अमेर्की मूलकी कमला हैरिस ने उपराष्टपती पद के लिए टिकट हासिल कर इदिहास रच दिया है अमेर्की चुनाव में डिमोक्रेटिक उमीदवार जो बाइडर ने मंगलवार को कैलिफोर्निया सीनेटर कमला हैरीस को उपराष्ट पती पत के लिए अपना उमीदवार बनाया है उपराष्ट पती पत की टिकर पाने वाली कमला हैरीस पहली बार ACI अमेर्की है कमला हैरिस भारतिय मूल की अमेरिकी नागरिक है उनकी माँ शामा गोपालन हैरिस का जन्म चिन्ने में हुआ था और वहाँ एक कैंसल सूर्द करता थी जिनका 2009 में निधन हो गया और उनके पिता डोनाल हैरिस जमेका के रहने वाले है यो फिलहाल स्टैन्फोर्ड विस्विद्याले में पढ़ाते है जब हैरिस और उनकी छोटी बेहन माया हैरिस बहुत छोटी थी तब उनके माता पिता अलग हो गए थे हैरिस अब अमेरिका में उपरास्टपती पत की उमीदवारी करने वाली भारती और A.C.I. मूल की पहली अमरीकी है वहाँ डेमोक्रेट गेराल डैन फेरारो और डिपलविकन सारा पॉलीन के बाद एक परमुक पार्टी की पहली अफरीकी अमेरिकी और उस पत के लिए उमीदवारी करने वाली तीसरी महिला भी है कमला हैरिस ऑकलेंड में पली बढ़ी है उन्होंने हावर्ड युनिवर्सिटी से इसना तक की डिग्री ली है इसके बाद कमला ने कैलिफोर्णिया युनिवर्सिटी से कानून की पढ़ाई की है हैरिस सेन फ्रांसिसको में जिला अटार्नी के रूप में भी काम कर चुकी है वहां 2003 में सेन फ्रांसिसको की जिला वकील बनी थी हैरिस ने साल 2017 में कैलिफोर्णिया से सैयुक्त राष्ट सीनेटर के रूप में सबत ली थी वो ऐसा करने वाली दूसरी अश्वेत मैला थी उन्होंने होमलेंड सेक्योरिटी एंड गवरन्मेंट अफेयर्स कमेटी इंडेलीजेंट पर सेलेक्ट कमेटी जूडिशरी कमेटी और बजट कमेटी में भी काम किया हाला कि पिछले साल तक कमला हैरिस दाष्टपती पत के लिए उम्मीदवार की रेस में थी मगर समर्थन नहीं मिल पाने की बजह से इस रेस से बाहर हो गई थी जो बाइडन ने अपने हरीकारिक ट्विटर हैंडल पर लिखा ये बताते हुए मुझे गर्ब हो रहा है कि कमला हैरिस को मैंने अपना उपराष्टपती पत का उम्मीदवार चुना है बाइडन ने कमला को एक बहातुर योधा और अमेरिका के सबसे बहतरी नोकर साहों में से एक बताया उन्होंने अगले ट्विट में कहा जब कमला हैरिस कैलिफोर्निया की अटारनी जनरल थी तब से मैंने उनको काम करते हुए देखा है मैंने खुद देखा है कि उन्होंने कैसे बरे बरे बैंको को चुनाती दी काम करने वाले लोगों की मदद की और महिलाओं बच्चों को शोशंग से बचाया